Annamalai को लेकर बहुत बड़ी खबर आ रही है और एक बात जो कही जाती है NarendraModi के बारे में कि NarendraModi का साथ जो भी देता है NarendraModi उसे कभी नहीं भूलते। Annamalai के साथ भी ऐसा ही हुआ। Tamilnadu के कोयम्बटूर सीट से वो चुनाव लड़ रहे थे और एक लाख से ज्यादा वोटों से वो हार गए। चुनाव हारने के बाद भी उन्होंने जो पार्टी के लिए मेहनत की, उस मेहनत का अब उनको फल मिलने जा रहा है। खबर आ रही है कि NarendraModi की कैबिनेट में Annamalai को अब कैबिनेट मिनिस्टर बनाया जा रहा है। आपको ये, उनको अचानक से ये तोहफा क्यों मिल रहा है? आप सोच कर देखिए, वो तो हार गए हैं, वो सांसद नहीं है। इसका मतलब यह कि बीजेपी ने उन्हें बैकडोर से अब उनके लिए व्यवस्था करेगी पार्टी, यानी कि राज्यसभा भेजा जाएगा। Annamalai को क्यों बीजेपी मिनिस्टर बना रही है इतना हारने के बाद भी? और सबसे बड़ी बात कि Tamilnadu में जीरो सीटें हासिल करने के बाद, यानी खाता भी नहीं खुला बीजेपी का, और बीजेपी के वोट प्रतिशत को अगर आप देखेंगे तो वो एआईएडीएमके, यानी जो उसकी पुरानी सहयोगी पार्टी रही है, जो जयललिता की पार्टी थी, उससे भी नीचे रही। पार्टी वोट शेयर के मामले में तीसरे नंबर पर रही थी। इसके बाद भी K Annamalai को, यानी कुप्पुसामी Annamalai को कैबिनेट मिनिस्टर बनाया जा रहा है। इसके पीछे वजह क्या है? हमने कुछ आंकड़े जब हमने निकाले तो हम भी हैरान रह गए। करीब करीब 2000 किलोमीटर की यात्रा पूरे Tamilnadu में, और वो भी पैदल यात्रा। राहुल गांधी की जो यात्रा थी उससे कहीं ज्यादा, राहुल गांधी पूरे देश में घूमने के बाद जितना पैदल नहीं चल पाए उससे कहीं ज्यादा Annamalai पैदल चलते रहे। करीब 1770 किलोमीटर पैदल यात्रा की है Annamalai ने। वो आईपीएस ऑफिसर रह चुके हैं, वहां से उन्होंने वीआरएस लिया, फिर बीजेपी के साथ जुड़े, बीजेपी के लिए Tamilnadu में धुआंधार प्रचार किया और 1770 किलोमीटर की उन्होंने पैदल यात्रा की, जिसके, जिसे मक्कल नाम दिया गया। और इस यात्रा का पार्टी को फायदा हुआ। इस लिहाज से देखा जाए फायदा क्यों, आप हम ये क्यों कह रहे हैं कि पार्टी को फायदा हुआ? पार्टी को फायदा इस लिहाज से हुआ कि पार्टी का जो वोट प्रतिशत 4-5 फीसदी के आसपास रह रहा था Tamilnadu में, वो अचानक 10 फीसदी के ऊपर पहुंच गया। यह बीजेपी के लिए सबसे ज्यादा फायदेमंद रहा और कहा यह जा रहा है कि K Annamalai की वजह से ही यह सब कुछ हुआ। हालांकि कोयम्बटूर की अपनी सीट वो खुद हार गए, लेकिन हार कर भी उन्होंने पार्टी को खड़ा किया। जब वो आईपीएस ऑफिसर थे तब उन्हें Singham के नाम से जाना जाता था, तब लोग उनकी तारीफ करते थे, उनके काम करने की जो शैली थी, जो एग्रेशन था, उसकी बहुत तारीफ हो रही थी। लेकिन अचानक जब उन्होंने वीआरएस लिया और बीजेपी ज्वाइन किया तब बहुत सारे लोगों ने उन पर सवाल उठाया, कहा कि Annamalai फ्लॉप हो जाएंगे। हालांकि वो सीट तो नहीं निकाल पाए, लेकिन राजनीति में उन्होंने अपने नाम को और Tamilnadu में पार्टी को, दोनों को स्थापित कर दिया और इसी वजह से पार्टी अब उन्हें जो है ये इतना बड़ा ऑफर देने जा रही है, इतना बड़ा पद देने जा रही है। करीब करीब 11% जो इस वक्त जो खबर आ रही है, हमारे पास जो डेटा मौजूद है उसके हिसाब से भाजपा को Tamilnadu में 11% से ऊपर वोट मिले। हालांकि एक भी सीट नहीं आई, लेकिन आप देखेंगे कि कांग्रेस से ज्यादा वोट प्रतिशत बीजेपी के रहे। कांग्रेस की करीब 9% के आसपास वो, वोटिंग जो वोट टोटल पड़े थे, उनमें से करीब नौ फ़ीसदी वोट Tamilnadu में कांग्रेस को मिले, जबकि बीजेपी को ग्यारह मिले। हालाँकि ये वोट सीटों में कन्वर्ट नहीं हो पाए, लेकिन जहाँ भी वोट मिले, पार्टी ने मज़बूत फाइट दी है। कांग्रेस को और बाकी दलों को, जैसे डीएमके को बहुत मज़बूत फाइट दी है। टोटल उनतालीस Tamilnadu की लोकसभा सीटें थी, जिनमें से अगर आप देखेंगे तो 21 सीटें 21 सीटें डीएमके जीत ली गई, बाकी कुछ सीटें कांग्रेस के पास गई, और इसी वजह से अब चूँकि वहाँ पर देखेंगे तो इंडिया अलायंस बहुत भारी रहा, Tamilnadu में एग्जिट पोल के हिसाब से एग्जैक्ट पोल आए नहीं, इसलिए बीजेपी को झटका लगा। लेकिन सिर्फ़ Annamalai ही नहीं, उनके, उन्होंने जिन पार्टी पार्टी नेताओं के ऊपर मतलब दिल्ली में जो लिस्ट भेजी थी, जिन उम्मीदवारों का सिलेक्शन किया था, वो बड़े मज़बूत उम्मीदवार रहे। कुछ तो ऐसे रहे जो डीएमके छोड़कर या एआईएडीएमके छोड़कर आए थे बीजेपी की तरफ़, और उन्होंने अच्छा परफॉर्म किया। कहीं भी अगर आप देखेंगे, कहीं भी एक तरफा जीत हासिल नहीं करने दी, चाहे वो डीएमके हो चाहे वो कांग्रेस हो। बीजेपी के इस बार के सारे उम्मीदवारों ने बहुत जोरदार लड़ाई लड़ी, और कहा जाता है कि जो ताना बाना बुना गया था, ये जो सारे समीकरण इक्वेशन बिठाए गए थे, ये K Annamalai ने बिठाए थे, और इसी का अब उनको इनाम मिल रहा है कि NarendraModi की कैबिनेट में उन्हें कैबिनेट मिनिस्टर बनाया जा रहा है। Annamalai आपको कैसे लगते हैं? उनको कैबिनेट मिनिस्टर बनाकर NarendraModi क्या सही फैसला कर रहे हैं? आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा अपनी राय।